नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 8th class के पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर सिक्स से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और देखिए, अगर आपने पॉलिटिकल साइंस के बाकी चैप्टर के क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो मैंने इसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है आरबीएसई की पॉलिटिकल साइंस की क्लास छः से लेकर दस तक। तो उस प्लेलिस्ट को विजिट करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। और देखिए, सभी वीडियोस चैप्टर के अकॉर्डिंग है और मैंने पूरी कोशिश की है कि किसी भी चैप्टर में से कुछ भी फैक्ट छूटना नहीं चाहिए। तो आप ईमानदारी के साथ इस सीरीज को फॉलो रखिएगा और हो सके तो सारे वीडियोस को देख लीजिएगा, बार बार इनका रिवीजन करिएगा। मैं आपको आश्वासन दिलाता हूं कि रीट एग्जाम में आपको दस में से दस प्रश्न पॉलिटिकल साइंस के हमारी इस सीरीज से देखने को मिल जाएंगे। अभी हम इसके बाद में आठवीं के बाद में नाइन्थ और टेंथ क्लास को भी लेंगे तो आपकी पूरी पॉलिटिकल साइंस कवर हो जाएगी। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संसद की प्रथम बैठक को कौन संबोधित करता है? प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति या फिर लोकसभा अध्यक्ष? देखिए करेक्ट आंसर होगा संसद की प्रथम बैठक को संबोधित करता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट देखते फिर, संघीय कार्यपालिका में कौन शामिल नहीं है? लोकसभा, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद। देखिए करेक्ट आंसर होगा संघीय कार्यपालिका में शामिल नहीं है लोकसभा। तो संघीय कार्यपालिका में कौन कौन शामिल है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। संसद के कुल कितने सदन हैं? एक, दो, तीन या फिर चार? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, संसद के कुल दो सदन हैं। कौन कौन से? एक है लोकसभा और सेकंड है राज्यसभा। संसद और राज्य विधायिका द्वारा समवर्ती सूची के एक ही विषय पर कोई कानून बना लिया जाए तो किसका कानून मान्य होगा? राज्य विधायिका का, संसद का, दोनों का, किसी का नहीं। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, संसद का। संघात्मक व्यवस्था की विशेषता है शक्तियों का विभाजन, शक्तियों का केंद्रीकरण, न्यायालय की स्वतंत्रता का अभाव, कोई नहीं। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, शक्तियों का विभाजन। ये विशेषता होती है संघात्मक व्यवस्था की। शक्तियों का विभाजन किस रूप में होता है? देखिए केंद्र सूची, सेकंड राज्य सूची और थर्ड समवर्ती सूची। संसद का अंग नहीं है राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, राज्यपाल। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, राज्यपाल संसद का अंग नहीं है। तो संसद के तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति।
निम्न में से किस देश में एकात्मक शासन व्यवस्था है? भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन या फिर स्विट्जरलैंड। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा option number third, Great Britain में एकात्मक शासन व्यवस्था है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं। भारतीय संविधान में निम्न में से कौन सा लक्षण एकात्मक व्यवस्था का है? संविधान की सर्वोच्चता, शक्तियों का विभाजन, स्वतंत्र सर्वोच्च न्यायालय, इकहरी नागरिकता। देखिए करेक्ट आंसर होगा एकात्मक व्यवस्था का जो लक्षण है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, इकहरी नागरिकता। कौन व्यवस्थापिका और कार्यपालिका दोनों ही अंगों में शामिल है? लोकसभा, राज्यसभा या फिर राष्ट्रपति या फिर कोई नहीं। देखिए करेक्ट आंसर होगा व्यवस्थापिका और कार्यपालिका दोनों ही अंगों में शामिल है राष्ट्रपति। देखिए जो व्यवस्थापिका है, व्यवस्थापिका यानी संसद, इसके अंतर्गत कौन कौन शामिल है? राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। कार्यपालिका, इसके अंतर्गत राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। तो दोनों के अंतर्गत राष्ट्रपति आता है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर भी यही होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, राष्ट्रपति। निम्न में से कौन सा संघात्मक व्यवस्था का लक्षण नहीं है? शासन की शक्तियों का विभाजन, शासन की शक्तियों का केंद्रीकरण, द्विस्तरीय शासन, स्वतंत्र व निष्पक्ष न्यायपालिका। देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा संघात्मक व्यवस्था का लक्षण नहीं है, ऑप्शन नंबर सेकंड, शासन की शक्तियों का केंद्रीकरण। वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? 545, 552, 250 या फिर 530। देखिए करेक्ट आंसर होगा वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या है 545, ये आपको ध्यान में रखनी है। और लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो देखिए ये है 552, तो ये आप ध्यान रखिएगा। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? 5 वर्ष, 4 वर्ष, 6 वर्ष या फिर 8 वर्ष। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, 6 वर्ष। और देखिए अगर आपसे एग्जाम में ये पूछ ले कि राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो देखिए राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है तो इसका कोई भी कार्यकाल नहीं होता है। इनके सदस्यों का कार्यकाल होता है 6 वर्ष। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए किसी व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष का होना आवश्यक है? 25 वर्ष, 30 वर्ष, 35 वर्ष या फिर 21 वर्ष। देखिए अगर किसी सदस्य को राज्यसभा का मेंबर बनना है तो उसकी एज होनी चाहिए 30 वर्ष।
राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर राज्यपाल? देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा राज्यसभा का पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और नीचे वाला फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, राज्यसभा की बैठकों का संचालन भी उपराष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है। मंत्रिपरिषद में कौन शामिल होते हैं? कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री या फिर सभी? देखिए काफी अधिक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार कई एग्जाम में आया हुआ भी है। आप बताइए यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? देखिए मंत्रिपरिषद में कैबिनेट मंत्री भी शामिल होते हैं, राज्य मंत्री भी शामिल होते हैं और उपमंत्री भी शामिल होते हैं। तो सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। कौन सा कथन गलत है? तो देखिए यहाँ से आपके चार क्वेश्चन रेडी होंगे, कंटेस्ट लेन के बारे में आपको ध्यान में रखना है। तो कथन देखते हैं पहले। वर्तमान में लोकसभा में 530 सदस्य राज्यों से चुने जाते हैं। लोकसभा में 13 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुने जाते हैं। लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। लोकसभा का कार्यकाल 5 वर्ष होता है। तो कौन सा कथन यहाँ पर गलत है आप बताएं। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, ये कथन गलत है। देखिए लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा केवल 2 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं और ये 2 सदस्य कौन होते हैं? एंग्लो इंडियंस। तो ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी के जो ये फैक्ट है ये भी आपको ध्यान में रखना है। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? 245, 250, 238 या फिर 12। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, 250 राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इनमें से निर्वाचन कितने सदस्यों का होता है? तो 238 सदस्यों का। तो ये आप ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए यहाँ से भी आपके चार क्वेश्चन रेडी होंगे, देखते हैं सभी के बारे में। लोकसभा को निम्न सदन भी कहते हैं, लोकसभा को अस्थायी सदन भी कहते हैं। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाता है। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। आप बताएं यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, कौन सा कथन यहाँ पर गलत है? देखिए यहाँ पर जो गलत कथन है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए 25 वर्ष, ना कि 30 वर्ष। तो ये कथन गलत है। बाकी के जितने भी कथन है ये सही है, तो इनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से आपके अलग अलग प्रश्न रेडी हो सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल है। भारत के समस्त वयस्क नागरिक, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा राज्य व संघ शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदनों के समस्त सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के समस्त सदस्य।
देखिए करेक्ट आंसर होगा भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल है। ऑप्शन नंबर सेकंड, संसद के दोनों सदनों के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो इसमें शामिल होते हैं। इसके अलावा राज्य और संघ शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। लोकसभा की बैठकों का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? दो, छह, बारह या फिर अठारह। देखिए करेक्ट आंसर होगा राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कुल बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और जो ये मनोनीत सदस्य होते हैं ये कुछ विशेष क्षेत्र में अनुभवी होते हैं, जैसे कि कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा में। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। राज्यसभा के संबंध में गलत कथन है। तो देखिए यहाँ से भी आपके चार क्वेश्चन रेडी होंगे। तो देखते हैं सभी को। इसे स्थायी सदन भी कहा जाता है, इसे उच्च सदन भी कहा जाता है, यह संसद का प्रथम सदन है, या फिर प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। आप बताएं यहाँ पर राज्यसभा के संबंध में कौन सा कथन गलत है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यह संसद का प्रथम सदन है। ये कथन राज्यसभा के संबंध में गलत है। देखिए जो लोकसभा है ये संसद का प्रथम सदन है, ना कि राज्यसभा। राज्यसभा संसद का द्वितीय सदन है। बाकी के जितने भी फैक्ट दे रखे हैं ये राज्यसभा के संबंध में सही है, तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। संसद कार्यपालिका पर पूर्ण नियंत्रण रखने के लिए किसका सहारा लेती है? प्रश्नकाल का, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव का, काम रोको प्रस्ताव का, अविश्वास प्रस्ताव का, या फिर सभी। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ, सभी। भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष या फिर कोई नहीं। देखिए करेक्ट आंसर होगा भारत में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है राष्ट्रपति के चुनाव में। ये आप ध्यान रखिएगा। और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ना कि प्रत्यक्ष रूप से। भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, रक्षा मंत्री या फिर गृह मंत्री। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? अमेरिका, जापान, पूर्व सोवियत संघ, आयरलैंड। देखिए करेक्ट आंसर होगा महाभियोग की जो प्रक्रिया है ये ली गई है अमेरिका के संविधान से, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और भारत के संविधान के अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग का उल्लेख है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद अठहत्तर, अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो या फिर अनुच्छेद एक सौ तेईस। देखिए करेक्ट आंसर होगा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है अनुच्छेद एक सौ तेईस। तो ये आपको कंटेस्टली ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं, सुमिलित कीजिए। तो यहाँ पर आपको वीडियो को पॉज करना है, कौन सा यहाँ पर सही ऑप्शन है वो आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। तो देखिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। जो अनुच्छेद तीन सौ बावन है इसके अंतर्गत उल्लेख है ए नंबर ऑप्शन, युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में आपातकाल लागू करना। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत है ऑप्शन नंबर बी, किसी राज्य में संवैधानिक संकट उत्पन्न होने पर वहां आपातकाल लगाना। और अनुच्छेद तीन सौ साठ में है राष्ट्र में वित्तीय संकट आने पर वित्तीय आपातकाल लगाना। कंटेस्टली ध्यान रखिएगा, कई बार यहाँ से प्रश्न बने हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए फर्स्ट का ए हो रहा है, सेकंड का बी और थर्ड का सी। तो सेकंड नंबर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। राष्ट्रपति के संबंध में गलत कथन है। अंतर्राष्ट्रीय संधि एवं समझौते राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं। मृत्युदंड के मामले में समाधान करने का अधिकार केवल राष्ट्रपति का है। प्रधानमंत्री, राज्यपाल, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, या फिर राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है। आप बताएं यहाँ पर राष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन गलत है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। देखिए राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो है पैंतीस वर्ष, यहाँ पर पच्चीस वर्ष दे रखी है जो कि गलत है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऊपर के फैक्ट ये आप ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति के संबंध में। उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? केवल लोकसभा के निर्वाचक मंडल द्वारा, केवल राज्यसभा के निर्वाचक मंडल द्वारा, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचक मंडल द्वारा, कोई नहीं। देखिए काफी अधिक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचक मंडल के द्वारा उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। ये आप ध्यान रखिएगा और नीचे वाला फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। उपराष्ट्रपति का चुनाव एकल संक्रमणीय मत प्रणाली एवं आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के द्वारा गुप्त मतदान से होता है।
राष्ट्रपति का पद त्यागपत्र, मृत्यु तथा अन्य कारणों से रिक्त होने पर कौन राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है? उपराष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उपराष्ट्रपति। ये आप ध्यान रखिएगा। लेकिन जब उपराष्ट्रपति भी अनुपस्थित हो तब राष्ट्रपति के पद के लिए जो कार्य करता है वो है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। और एक बार ऐसा हुआ भी है, आपसे अगर एग्जाम में पूछ ले कि ऐसे कौन से सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं जिन्होंने राष्ट्रपति के पद पर काम किया था कार्यवाहक के रूप में, तो देखिए उनका नाम है हिदायतुल्ला। तो ये आप ध्यान रखिएगा। मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री या फिर सभी। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मंत्रिमंडल में केवल कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं। और अगर आपसे ये पूछ ले एग्जाम में कि मंत्री परिषद में कौन-कौन शामिल होते हैं, तो मंत्री परिषद में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री ये सभी शामिल होते हैं। कौन राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संपर्क कड़ी के रूप में कार्य करता है? लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, उपराष्ट्रपति। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, प्रधानमंत्री। राष्ट्रपति कब अध्यादेश जारी करता है? जब लोकसभा का सत्र चल रहा हो, जब राज्यसभा का सत्र चल रहा हो, जब संसद के दोनों सदनों का सत्र चल रहा हो, या फिर जब किसी का भी सत्र नहीं चल रहा हो। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है जब संसद के किसी भी सदन का सत्र नहीं चल रहा हो। ये आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। भारत के उपराष्ट्रपति के पद के लिए कौन सी योग्यताएं आवश्यक हैं? वह भारत का नागरिक हो, वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, वह राज्यसभा सदस्य बनने के लिए योग्य हो, या फिर सभी। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ये सभी योग्यताएं आवश्यक हैं उपराष्ट्रपति पद के लिए, तो सभी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए इस चैप्टर के इतने क्वेश्चन बनते हैं जो कि मैंने आपके सामने रखे हैं। अब आपको लास्ट चैप्टर के क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है। संपत्ति के मूल अधिकार को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया? बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, छिहत्तरवां संविधान संशोधन या फिर अठहत्तरवां संविधान संशोधन। और देखिए हमारे इन वीडियोस का जो लाइव टाइम है वो भी आपको ध्यान में रखना है। सुबह आठ बजे और शाम को सात बजे हमारे वीडियोस लाइव रहते हैं। और आप में से जो भी नए स्टूडेंट हैं मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा जो हमारी सीरीज कंप्लीट हो चुकी है उन्हें आप ज़रूर देखें, जैसे कि NCERT Rajasthan GK, RBSE geography, history और PSYCHOLOGY, ये सीरीज हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इनसे संबंधित अलग प्लेलिस्ट भी बना रखी है, उन प्लेलिस्ट को विजिट करके आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। और देखिए सारे वीडियोस चैप्टर के अकॉर्डिंग मैंने रखे हैं, तो आपको जब भी टाइम मिले उनको देख लीजिएगा, बार बार रिवीजन करिएगा। अधिकतर प्रश्न आपको हमारे इन वीडियो से देखने को मिल जाएंगे। और जल्द मैं आपको आरबीएससी की पॉलिटिकल साइंस भी कवर करा दूंगा, तो चैनल से बने रहेगा। इस वीडियो में इतना ही है। टेलीग्राम से अगर आप ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाएगा। सिंपली टेलीग्राम पर जाए, वहाँ पर सर्च करें GK Tricks Education, वहाँ पर आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करके सपोर्ट जरूर करें। आपका एक लाइक भी हमें काफ़ी अधिक मोटिवेट करता है इस प्रकार की निःशुल्क वीडियोस बनाने के लिए। इस वीडियो में इतना ही है। धन्यवाद।